नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BSA Government Job News में और आज की क्लास में बात करेंगे DRD, MTS का आज हैं पूरा पेपर आप लोग के साथ डिसकस करने वाले हैं तो अगर ये क्लास आपको आज की पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजेगा, शेयर कीजेगा, मिलकर आप सभी लोग सपोर्ट जरूर कीजेगा तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की अपने इस क्लास को आईए, देखते हैं हमारा आज का सबसे पहला कोशन बिना किसी समय को गवाए तो देखिए पहला कोशन आपके सामने है और आप लोग को मेरे प्यारे साथियों ये बताना है कि इन चारों विकल्पों में से कौन सा विकल्प आपका जो है सबसे अलग है जैसे कि दिया गया शेर, शेर रहता है मांद याने की गुफा में, शेर कहां रहता है गुफा में रहता है जो पक्षी हैं बर्ड हैं ये आपके घोसला बना कर रहते हैं, ठीक है मदुमक की छत्ते में रहते हैं लेकिन बिल्ली का जो निवास इस्थाने म्याओ नहीं होता है यह साउंड है बिल्ली का म्याओ तो बाकि सारे जानवर और उनके रहने के निवास इस्थान है तो सबसे अलग मेरे प्यारे साथियों जो राइट आंसर होगा औप्शन सी होगा, कैट और म्याओ चलिए अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यह कोश्चन आपको दिया गया है और इस कोश्चन का आपका सही जवाब क्या होगा चलिए बताईए तो आपको पहले एक स्कुएर दे रखा है फिर सर्केल दे रखा है फिर कोश्चन मार्क है तो कोश्चन मार्क के बाद फिर से आपको सर्केल में दे रखा है तो आपका राइट आंसर क्या होगा चलिए आप सभी लोग बताईए समझ में आ रहा है आपको देखिए अगर आपको क्लास आज की important लगे तो वीडियो को like कीजेगा, share कीजेगा, मिलकर आप सभी लोग support जरूर कीजेगा हाँ, तो मैं आपको बता रहे हैं यहाँ पर जैसे की circle था न, circle से आपका यह आ रहा है, उसी परकार square से आपका क्या हो जाएगा इसमें भी हम तीन टैप से divide कर देंगे, तो आपका right answer क्या हो जाएगा, यह वाला correct हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया, चलिए अगला ocean आपके सामने आपको दिखा गया है, इसको आप लोग बताईए, दोस्तो निम लिखित सरंगला में कौन सा विकल्प प्रश्न चिन को प्रतिस्थापित करेगा, निम लिखित में से कौन सा विकल्प जो है आपका प्रश्न चिन को प्रतिस्थापित करेगा, यह देखिए यहां पर श्रंकला के प्रतेग पद का अंतिम अक्षर दूसरे पद का प्रतम अक्षर हो रहा है और प्रतेग पद के अक्षरों में तीन तीन इस्टेप आगे बढ़ रहा है जैसे कि आप लोग को बताते हैं यहां पर देखिए ए है ए से शुरुआत हो रही है जी से शुरुआत हो रही है एम से शुरुआत हो रही है तो एस से शुरुआत होगी और प्रतेग में तीन तीन वाई समझ में आए आपको अगर कहें पर भी आकर आपको समझ में ना है तो मुझे बता दीजेगा मैं फिर से समझाने का दोस्तों आप सभी को प्रयास करूंगा तो अगर आप का अंसर यहां से आ रहा है थैड कोशन का option C वाला बिल्कुल राइट हो जाएगा मेरे प्यारे स इसको आप लोग बताईए एक आपको अनुकरम दिया गया है जिसमें से एक पदापका लुप्त है दिये गए विकल्पों में से वह सही विकल्प चुनिए जो अनुकरम को पूरा करे डी पी ए वाई ए फ जे अगले स्टेप क्या होगा बताईए ध्यान से कीजेगा देखि एक बात मैं आपको बता रहा हूँ है आप लोग यह तो जानते हैं डी आपका जो चार नमर पर आता है और 4 का स्कॉर्ण होता है 16 और 16 पर आपका पी आजाएगा यह आपका 5 नमर पर आता है और 5 का 25 होता स्कॉर्ण 25 पर आपका वाई आ जाएगा एफ आपका 6 नमर पर आता है तो एफ छे का इसकॉर्ण 36 हो जाएगा अब 36 तो 25 जादा हो जाएगा तो अब यहां क्या करेंगे इसमें 26 घटा देंगे तो कितना बचेगा आपका 10 जी मेरा साथ नमर पर आता है साथ सत्य 49 49 में से 26 घटा देंगे तो हमारा 23 बचेगा और 30 नमर पर डवलु आ चाहिएगा तो अगर दोस्तों आप कांसरियां से GW आ रहा है very good class बहुत बढ़िया दोस्तों तो इस question का आपका सही जवाब होगा GW समझ में आए आपको चलिए अब ले चलते हैं आपको आगे अगला question आपके सामने आपको दिया गया है ध्यान से आप लोग पढ़िये और बताएगा कि इ तो यहां से आपका सही जवाब क्या होगा तो इसको देखिये और बताईए कि यहां से आपका सही जवाब क्या होगा और वीडि अपनी क्लास को शेयर करते हैं सबी लोग बहुत इंपर्टन क्लास है देखिये आपका यहां पर ऑप्शन ए दिया गया है क्यों और कैसे यह मैं आपको बता दूँ देखिये आपका हर जगा इदे रखा है आपको एक दो तीन चार सरकेल दे रखेंगे यहां पर देखिये एक दो तीन चार है यहां पर देखिये एक दो तीन चार है यहां पर देखिये आप लोग एक दो तीन चार है लेकिन एक चीज आपने ध्यान से नहीं देखिए एक चीज मैं आपको आपके दोनों सेम है यह सेम है यह सेम है यह सेम है इसमें देखिये दोस्तों आपके यह और यह आपके सेम है इसमें यह सेम है लेकिन इसको और इसको देखिए क्या यह दोनों बराबर हैं नहीं बराबर ना मारे इसमें बाकि सब कुछ कॉमन है लेकिन अगर आप इसको देखोगे इस वाले को देखोगे तो यह बड़ा दे रखा है और यह छोटा दे रखा है इनको अगर मिलाएंगे तो भी ऐसा बनेगा ना तो पूरा सर्गल तो बनेगा नहीं यह इतना बनेगा इसलिए दोस्तों करेंगे तो यह वाला उप्षिन आपका जो है सबसे अलग हो जाएगा ठीक है इतनी बात समझ में आगे आपको चलिए अब मेरे प्यारे साथियो ले चलते आपको आगे अगल और एक जो है अपका तीन की तरह नहीं है तो उस विकल्प का चैन करिए जो सबसे अलग है तो सबसे अलग कौन सा हो जाएगा चलिए बताईए कन्फ्यूज नहीं होना है विजय कुमार जी ध्यान से पढ़ाई कीचिए हम है तो कन्फ्यूजन की क्या बात है जब कन्फ्यूज हो जहां पर भी हो मुझे बताईए जब तक आपको समझ में नहीं आएगा हम आपको बताते रहेंगे ठीक है जितने भी लोग क्लास को एका क्यूब यह होता है नोका क्यूब यह होता है 11 का क्यूब लेकिन यह स्कॉायर है इसलिए आपका सबसे अलग क्या हो जाएगा डी वाला हो जाएगा ठीक है चलिए नेक्स्ट कुश्चन देखिए दोस्तों आपको यहां पर क्या दिया गया है इसको आप लोग बताईए तो मेरे प्यारे साथियों किसी निश्चित कुडवाशम यदि वेटर को जो है एक्स क्यूं सी सी एल क्यूं लिखा जाता है अभी एक्जाम की डेट नहीं आई है अफिशिल नोटिफिकेशन जारी हो जाने देजिए तब हम उसके बाद आपको पता पाएंगे कि आपका एक्जाम कब तक हो पाता है अभी आप लोग यही मानकर चलिए कि आपका पेपर जो है नवंबर दिसंबर तक आप लोग मानिए बागी अगर इस्तिति में को सुधा होता है और अगर आपका यह DRD के अगर हम बात करेंगे यह कोई information जारी करता है तो हम आप तक जरूर पहुचाएंगे आपको inform करेंगे लेकिन तब तक के लिए please आप लोग तैयारी करते रहिए अपने तैयारी में धील बिल्कुल मत डालिएगा ठीक ना समझ में आगे आप को चलिया कि 7th question के अगर हम बात करेंगे तो यह question कैसे लगा पाएंगे आप लोग देखे वेटर आपको दे रखका है डबलू ए आई टी ए आर और इसकों क्या लिखते हैं यहां से एक्स क्यूं सी सी एल क्यूं अब समझने वाली बात आती है यहां पर डबलू से एक्स तक गय आप लोग केबल एक स्ट्यप आगे बढ़े है की में अगर क्या रहा है यहां से देख पा रहे हूँ है अब आर को उठाएंगे यहां से और को तो R के अगर हम बात करेंगे तो देखें आपर क्यों लिख दिया मैंने यहाँ पर हर एक चीज मैं आपको बता रहो यहाँ से I से देखें हम L पे ले गए E से मैं यहाँ पर C पर ले गया तो यह देखें माइनस का 2 हो गया QRST तो यह माइनस 3 हो गया यह मेरा माइनस 2 हो गया और यह मेरा QR माइनस 1 हो गया तो यह आपका लॉजिक चलना है समझ रहे हैं इस लॉजिक में बहुत confused हो सकते हैं आप लोग लेकिन मैंने आपको बता दिया केवल आपको इधर एक step जाना है इदर दो step आगे बढ़ना है इसमें आप लोग देख सकते हैं एक step जाना है आपको तो आप लोग यहाँ पर जो मैं बता रहा हूँ इसको देखिए तो इस प्रकार हमें लिखना है bagger का तो bagger का B से मेरा क्या आजाएगा एक step आगे बढ़ेंगे C आजाएगा और इदर रखा है E F G इदर G आजाएगा लास्ट वाला जोदर रखा है R तो R का सीधे मेरा इदर आएगा ठीक है ना तीन step आगे तो क्यों आजाएगा मेरा ऐसे क्यों R ठीक है एक step केबल पीसे जाना है फिर आपका यहाँ पर जीद रखा है इदर पहुंची है आपका J आजाएगा तो कुल मिलाकर आपका right answer होगा option B आएगा बहुत ही complicated है तो जिनका भी answer यहाँ से B आ रहा है बिलकुल आपका answer right हो जाएगा perfect हो जाएगा समझ में आया बड़ा अजीब question था यह लेकिन हलांकी मैंने सोचा आप लोग के साथ discuss कर लिया जाए क्योंकि हर type का question मैं तो आपको बताऊंगा ही और अगर आपके सारे question तयार हो जाएगे तो exam के time में आपको कोई problem नहीं होगी चलिए अब हमारा अगला question आपके सामने आपको दिया गया है इसको बताईए दोस्तो रानी अपने घर से पहले 15 मीटर सामने और फिर 15 मीटर दाय चलती है चलिए यह रानी है रानी को चलाते है तो रानी जो अपने घर से 15 मीटर जो है सामने तरफ चलती है यह रानी का घर हो गया मान लीजे और यह 15 मीटर सामने तरफ चलती है 15 फिर यह दाय मुड़ती है दाय मुड़ती है और 15 और चलती है उसके बद में बाय मुड़ती है और 10 चलती है उसके बद हर बार में बाय मुड़ती है 10 दश, पच्चिस, पच्चिस ऺज़ती पहले, दस चलेगी, फिर 20, फिर बाए, पच्चिस चलेगे, तो अब आप मुझे बताए कि आप जो है, वो घर से कितना दूर पर है, ठीक ना, दो दोस्तों यहां से इसके दूरी गयाद कर नहीं है अच्छा दोस्तों यह 15 है ठीक न और यह वाल आपका 10 दे रखा है तो यह तो 25 हो गया अच्छा यह 15 है यह तो जिसका भी यहां से 10 दस मीटर की दूरी पर है तो जिसका अब यहां सर दस आ रहा है बिल्कुल राइट होगा परफेक्ट होगा समझ में आए आपको इलिए रोग इतनी बात चलिए अब ले चलते हैं आपको आगे अगल्या कोश्चन आपके साब ने आपको दिया गया है इसको आप लोग बताई है मनीश जो है आपका नितिन का भाई है ठीक है मनीश नितिन का भाई है शांता दया की मा है और मनीश की मौसी या मामी में से कुछ है मनीश का दया से क्या संबंद होगा इसको बताई गया एक कोश्चन और आपके सामने आता हुआ बहुत अच्छा कोश्चन है तो नितिन का जो भाई है वो मनीश हो गया यह भाई हो गया नितिन का भाई कौन है आपका मनीश हो गया शांता जो है दया की मा है दया की मा दोस्तों कौन हो गई यहापर दया की मा आपकी शांता हो गई ठीक न तो दया की मा आपकी शांता हो गई यह मा हो गई और मनीश की मौसी हो जाएगी या मनीश की मामी हो जाएंगे तो आप लोगा कुझे बताएगे मनीश थे क्या संबंध हो जाएगा अगर मौसी को जाते हैं य Bry cam हो जाएगे यह कज़िन व जाएगी तो यहां पर देख सकते मनीश डया का कौन होगा भाई होगा ठीक है ना तो जिनका ब्यांसर कजिन आ रहा है बिल्कुल राइट होगा सबसे परफेक्ट आंसर होगा आपका यहांसे कजिन चले अगला कोश्यन आप लोग यहां पर देख सकते हैं आपको क्या दिया गया है एक आपको नंबर की स्रंकला दे रखी है तो अक्षरों और संख्याओं की दोस्तों अक्षरों और संख्याओं की निम लिखित स्रंकला में संख्याओं की गिंती और स्वरों की गिंती के बिच क्या अंतर है चलिए आपको टोटल संख्या है और जो टोटल बॉबल्स है इनका आपको अंतर बताना है कितना हो जाएगा अब बहुत ही अच्छा कोशन आप लोग के सामने है इसको बताईए संख्या काउंट करेंगे तो आपका एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नौ, दस, टोटल दस संख्या हो गई मेरी रिष्ठी है ना, अब बावल काउंट कर लीजिए आप लोग यहां से, ए, ए, यू, ओ, आई, तो ए, ए, यू, ओ, आई, पाँच हमारे बावल दे रखें, दस संख्या हैं, पाँच बावल से, तो इन दोनों का अंदर कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, समझ में आगे आपको, तो जिनका अभियासर हैं से पाँच आरा बिलकुल राइट होगा, तो मेरे सभी प्यारे साथ ही हो, इस कोश्चन का जो आपका करेक्ट आंसर होगा, क्या हो जाएगा, पाँच होगा, समझ में आगया, चलिए, नेक्स कोश्चन दोस्तों आपको क्या दिया गया है, कोश्चन को पहले ध्यान से पढ़िएगा, बहुत ही इंपॉर्टन कोश्चन आपके सामने है, यदि बाहारी आकरती को घड़ी के सुईं के मताबिक 270 डिगरी पर फोल्ड किया जाता है, और अंतता जो है आकरती को, जो अंदर वाले जो आकरती है, इसको घड़ी के सुईं के विप्रीत, 270 डिगरी घुमाए जाता है, तो नीचे दी गई आकरतियों में से कौन सी आकरती मूल आकरती के समान होगी, चलिए बताइए, अगर ट्रेंगल को देख लेंगे, और इस आकरती को घड़ी के सुईं के दिश्या, मतलब इस तरीके से, क्लॉक बाइस, 270 डिगरी रोटेट करना है, तो देखिए, 180 का मतलब कितना हो जाएगा, यह तुर्ण नीचे हो जाएगा, और 70 में एट रेंगल आपका कुछ इस प्रकार से बन जाएगा, जो कि आपका नहीं बन रहा है, पहला गलत, दूसरा देख लिजे 270 में, 180 में आपका यह फोल्ड हो जाएगा, तो ऐसे रहेगा, और 90 में ऐसा हो जाएगा, तो यह भी गलत, चलिए, अब सरकिल को देख लिजे आप लोग, सरकिल को चाहे कितना भी घुमा लिजे सरकिल का सरकिल ऐसे रहेगा, अब बात करेंगे अनतहास्त आकरती की, तो दोस्तों अंतहा आकरती जो घड़ी की सुईंग की विप्रीत यानि कि अब किया बार ऐसे चलना है एंटी क्लॉग बाइस टू सेविंटी डिगरी तो यह जो आपको दे रखा यह यह जो आपको दे रखा इसको दो सो सत्तर डिगर रोटेट करना है तो एक सोसी रोटेट करें तुमारा कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है तो दोस्तो सरकिल भी चेंज नहीं होगा और हमारा यह भी चेंज नहीं हो रहा है तो इस प्रकार आपका सही जवाब क्या होगा आपका राइट आंसर हो जाएगा सी वाला जबकि अगर हम बात करेंगे इसकी तो यह टू सेविंटी डिगर रोटेट होने पर देखिए मैं इसके बारे में गता रहा हूं एक सोसी में तो दूस्ता आपका यह ऐसे ही रहेगा लेकिन जब नबबे डिग्रीज को और रोटेट करेंगे तो यह हमारा इस तरीके से बन जाएगा चेंज हो गया नहीं हो गया तो यह वाला गलत हो गया तो के लिष्ट बिदेशी भाष्या फिल्म के लिए वर्ष 2019 की आसकर बिजेता फिल्म कौन सी है मताईए देखे दोस्तों करेंगे जैसे कि आपको दिया गया है 26 वाला तो जिनका भियांसर नहीं से ए आ रहा है रोमा मेक्सिको बिल्कुल आपका अंसर राइट होगा नेक्स्ट कॉश्चन आप लोग बताएए मुझे 31 मई 2019 को भारत के वित मंतरी के रूप में निम लिखित में से किसे निउक्त किया गया सही जवाब होगा आपका निर्मला सीता रमर जी 31 मई 2019 को भारत के वित मंतरी के रूप में श्री मती निर्मला सीता रमर जी को निउक्त किया गया ठीक है रक्षा मंतराले की बात करेंगे तो आपके श्री राजना सिंग जी है गरह मंतराले की बात करेंगे तो यह मिला है श्री अमिशाह जी को और पंचैती राज मंतराले क्रशी एवं क्रशक मंतरा ठीक है इसकी बात करेंगे तो क्रशक कल्यार मंतराले श्री नर्ण सिं और अगर हम बात करेंगे आदिवाशी मामलो का मंत्राले शिरी अर्जुन मुंडा महिला एवं बाल विकास की बात करेंगे कपड़ा मंत्राले की तो ये हो जाएंगे शिरी मती इस्मरती इरानी जी इसी प्रकार अगर हम बात करते हैं रेल और बाडिज्य उद्यों मंत्राले ये इनसे रिलेटेड कौन है आपके श्री प्यूस गोयल जी है और इसके अलाव अगर हम बात करेंगे परियावरन बन एवम जलवाईू परिवर्थन मंत्राले की यानि कि सूचना एवम प्रसारण मंत्राले की तो इससे रिलेटेड आपके व्यक्ति है श्री प्रकाष जावेड कर जी ये कुछ आपके प्रमुख व्यक्ति है और इनसे समर्द मंत्राले हैं जो हमने आपको बता दिये हैं फिलाल इस कुशन का जवाब का सही जवाब होगा दोस्तों ये आपका हो जाएगा निर्मला सीता रमारची ठीक है चलिए अब आप लोग मुझे बताईए निम लिखित में से कौन संस्क्रत का प्रत्थम व्यक्ति था बिल्कुल सही बताई आप लोगोंने सही जवाब होगा आपका पाड़ ही नहीं चलिए अगला खुशन आपके सामने आपको दिया गया है आप लोग मुझे बताईए निम लिखित में से किस सिख गुरु ने अमरस सर की आधार सिला रखी थी दोस्तों अब आप लोग आप बताईए आपको क्या दिया गया है निम लिखित में से किस सिख गुरु जी ने अमरस सर की आधार सिला रखी वेरी गुड साथियो 29 कुशन का आपका सही जवाब होगा गुरु रामदास तो जिनका भी अंसर आ रहा है गुरु रामदास जी आ रहा है बिल्कुल राइट होगा चलिए इसके बाद ले चलते हैं आपको आगे अगला कोशन आप लोग मुझे बताईए महात्मा गांदी ने निम लिखित में से किस का समर्तन नहीं किया साथियो क्या आप जानते हैं कि महात्मा गांदी ने जो जो है निम लिखित में से किस का समर्तन नहीं किया ठाइडी कोशन के बात करेंगे तो आपका सही जवाब होगा हैवी इंडरस्ट्री यानि कि भार युद्धियो भारत के राश्टपती कितने राज्य सवा सदस्टों को मनोनित कर सकते हैं हमने आपको पहले बताया था अगर हम बात करेंगे प्रेसिडेंट की तो ये राज्य सवा में जो है 12 सदस्टों को मनोनित कर सकते हैं और लोग सवा में ये जो है दो सदस्ट्रों को मनोनीत कर सकते हैं राम राम तो जिनका अब यहांसर यहां से आ रहा है 31 कोशिन का C वाला बिल्कुल आपका अंसर राइट हो जाएगा 12 ठीक है चलिए अगला कोशिन आपके सामने आपको दिया गया है हमारे राश्ट्रिय ध्वज में चक्र किस बात का प्रति निधित्व करता है सही जवाब होगा आपके यहां से सत्य तो जिनका अब यहांसर सत्य आ रहा है बिल्कुल राइट होगा चलिए निम लेगित में से किसको जो है विश बैंक भी कहा जाता है जी बिल्कुल आपने सही बताये दोस्तों देखिए अगर आपको क्लास आज की इंपोर्टन लगे तो वीडियो को लाइक कीजेगा सभी लोग शियर जरूर कीजेगा और 34 कोशन के बाद करेंगे हमारा सही जवाब होगा आई बी और डी यानिकी अंतराष्मिये उनर निरमाल एवम विकास चलीए भाधर स्वाMark नांगल परियोजना कौन सी नदी पर है भाधरा नांगल परियोजना जो है दोस्तों आपकी ये कौन सी नदी पर है गहंगा, सथलज, कावेरी, या फिर आपका होगा यहां से ब्रह्म पुत्र होगा, सही जवाब दोस्तों आपका यासे क्या हो जाएगा, सतलज हो जाएगा, ठीक है, चलिए, अब दोस्तों आप लोग मुझे बताइए, कौन सा देश, गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक है, तो मेरे सभी प्यारे साथ थी, आप लोग देखिए, कौन सा इस गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक है, ब्राजील, युनाइटेड इस्टेट्स, फ्रांस या फिर आपका हो जाएगा से, चाइना, ठाइटिसिस कोशन के अगर हम बात करेंगे, तो आपका सही जवाब होगा, चाइना, अब दोस्तों आपने मुझे बताएए, जियो लाइट क्या है, जियो लाइट एक प्रकार की धातू है, जो जोला मुखी पहाड से निकली चटानों की कंदराओं में पाई जाती है, और वास्ता में ये आपका हाइडरेटेड सोडियम ऐलुमिनियम स्लिकेट है, तो दोस्तों ये आपका क्या हो जाएगा, कांसर यास से भी आ रहा है, बिल्कुल आप लोग कांसर सही हो जाएगा, चलिए, अब लेचलते हैं आपको आगे, अगला कोश्यन आप सभी के सामने आपको दिया गया है, निम लिकित में से किसका घनत जो है आपका सरवाधिक होता है, दोस्तों आप लोग मुझे बताए कि नम लिकित में से जो है, किसका घनत जो है आपका सरवाधिक होता है, राइट आंसर यहां से आपका क्या हो जाएगा थाइडिर्ट कोश्चन का सही जवाब होगा यहां से पानी तो सही जवाब क्या होगा आपका पानी हो जाएगा गैल वेनो मीटर को किसके साथ जोड़कर उसे वोल्ड मीटर बनाए जा सकता है इसको आप लोग बताईए तो जिनका भी अंसर यहां से आ रहा है हाई रजिस्टेंट्स और स्रीज बिल्कूल आपका अंसर यहां से सही हो जाएगा ठीक है तो चलिए दोस्तों अब हम बात करेंगा हमारा अगला खोश्यन आपके सामने आपको दिया गया है इसको बताईए दोस्तों एकिस सो तेतालिस को अलतिस से बिवाजित करने पर भाग फल क्या होता है यह आप लोग बताईए पचपन सतावन चपन या फिर चौवन बताईए दगी 51 कोश्यन के अगर हम बात करेंगे तो आपका सही जवाब क्या होगा सिंपल से डिवाइड करेंगे तो आपका यहां से भाग फल जो आएगा चपन आजाएगा ठीक है चलिए अब दोस्तों आपका अगले खोश्यन आपके सामने आपको दिया गया है इसको ध्यान से लगाएगा एक छे अंकों की संख्य है आपकी A, B, C, D, E, F तो बनाने के लिए अंक जो हमारे 1, 2, 3, 4, 5, 6 जो है प्रते एक वार उप्यों किया जाते है जैसे कि तीन अंकी संख्या A, B, C, 4 से डिवाइड होती है B, C, D, 5 से और C, D, E जो आपकी है यह आपकी दे रख्या है आपर 3 से डिवाइड होती है और D, E, F, 11 डिवाइड होती है तो संख्या क्या होगी बताएटे देखिए सबसे पहले आपको दिया गया A, B, C, 4 से 325, 4 से कड़ेगा नहीं यह आपका 4 से कड़ सकता है यह आपका 4 से नहीं कड़ेगा ठीक है ना 26 डिवाइड है यह दोनों आपकी कड़ जाएगे अब देखिए B, C, D, 5 से कड़ना चाहिए तो 245 डिवाइड है आपको 246 डिवाइड है यह नहीं कड़ेगा तो बस बिना कुछ करे आपका सही जवाब हो जाएगा C हो जाएगा और D, E, F, 561 दे रखा आपको 11, 55, 11, 11, 11, 11, 11 से भी कट रहा है तो यानि कि आपका सही जवाब क्या होगा ऑप्शन C वाला बिल्कुल राइट हो जाएगा अब दोस्तों देखिए आपका अगला कोशन आपकी सामने आपको दिया गया है निम लिके समिकरन को हल कीजिए तो दोस्तों आप लोग मुझे बताईए कि यहाँ से आपका सही जवाब क्या होगा देखिए 53 कोशन की बात करेंगे तो सही जवाब क्या होगा सबसे बड़े करते हैं डिवाइड करते हैं यहाँ पर तो डिवाइड अगर आप लोग करेंगे तो 4 तीया 12 तीन तीया 9 दो दनी 4 नो चार पांच 25 हो जाएगा इसको सौल पर नगद 25 और 25 के 2 से मल्टिपलाई और कर देंगे तो 25 और पचास आजाएगा तो 36 माइनस पचास प्लस का बारा तो यह हमारा 48 होताएगा 48 में से 50 को माइनस करेंगे तो आपका माइनस का दो बचेगा ठीक है तो जिसका अब यह असर माइनस का दो आ रहा है बिलकुल आपका अंसर राइट हो जाएगा चलिए एक कोश्चन आपको दिया गया है यह आपको दिया गया है A प्लस B का होल आफ स्क्वाइर माइनस A माइनस B का होल आफ स्क्वाइर अगर मान लेते हैं पेपर में कोश्चन यह आता है a plus b का whole of square minus a minus b का whole of square तो इसकी value क्या होती है इसकी value के एकर हम बात करेंगे हमारा value हो जाएगा इसका 4ab और नीचे आपको 2ab दे रखा है तो ab से भी घड़ जाएगा 2 दिनी 4 होगा सही जवाब क्या होगा 2 हो जाएगा ठीक है जिसका भी आपसर यहां से 2 आ रहा है बिलकुल right हो जाएगा सही जवाब होगा आपका यहां से 2 अब देखे मेरे प्यारे साथियो निमलिकित विखल्पों में से कौन सा विखल्प चिन्नो का सही आरोई करम दरशाता है दोस्तों निमलिकित में से कौन सा विखल्प जो है भिन्नो का सही आरोई करम दरशाता है तो आपका सही जवाब होगा 3 बटे 5 2 बटे 3 7 बटे 9 9 बटे 11 8 बटे 9 तो जिनका भी आशर यह आ रहा है आपका 3 5 2 3 7 9 9 11 8 9 तो यह है आपका आरोई करम में छोटा तो उससे बड़ा उससे बड़ा सबसे बड़ा तो जिसका भी आशर यहां से आ रहा है भी होगा बिल्कुल सही अब आप लोग मुझे बताए कि यहां से आपका सही जवाब क्या होगा कोशन मार्क अपाउन में रहा है आपको 31,36 बड़ाबर एक बटे दो है तो इस कोशन का आपका सही जवाब क्या होगा चेलिए दोस्तों आपको मुझे बताएए इसको केबल आपको स्क्वाइर करना है एक बटे चार होगा चार से अगर हम कात्व करेंगे तो चार से इसको डिवाइड करेंगे आपका 784 आ चाएगा ठीक है तो जिनका बियांसर 7,8,4 आ रहा है आप्शन भी बिल्कुल आपका अंसर सही हो जाएगा अब मुझे आप लोग बताईए 11 बटे 20 33 बटे 50 77 बटे 60 का LCM क्या होगा देखिए अगर आपको फ्रेक्शन भिन्नो का LCM निकालना है एक बात हमेशा द्यान रखिएगा अगर आप लोग को भिन्नो का LCM निकालना है तो उपर वाली तो अंश होता है तो उपर वाले अंशों का निकालेंगे LCM और नीचे वाली संख्यों का निकालेंगे मासा यानि की HCF तो 11, 33, 77 यहां से आपको कितना हो जाएगा बताईए पहले इसका निकाली LCM तो 11, 33, 77 7, 21, 11, 21 21, 21 यह मेरा 231 आजाएगा और नीचे वाले में कॉमन निकालेंगे कॉमन 20, 50, 60, 10 आजाएगा तो सही जवाब मेरा क्या होगा यहां से 23, सही एक बटादस तो दोस्तों हमारा इस कुश्चिन का सही जवाब क्या होगा 23, सही एक बटादस यानि कि आपका option भी बिल्कुल right हो चाएगा ठीक है ना? चलिए यदि राजू बिजय से 20% अधिक आए अरजित करता है तो बिजय दोरा अरजित आए राजू दोरा अरजित आए के दुलना में कितना प्रतिशत कम है तो ये दोस्तों आप सभी को बताना है कि यहां से आपका सही जवाब क्या होगा अब आप लोग जो है इस question को लगा कर दिखाएए ठीक है ना? चलिए अब आप लोग बताए इस question का आपका सही जवाब क्या होगा सभी लोग बताएंगे याप पर जितने भी क्लास में लोग हैं सभी लोग जवाब दीजिए कि बिजय के दौरा अरजित आए राजू के दौरा अरजित आए के तुला में कितना परसंट कम है चलिए बताएंगे ओके मेरे साब में आंसर आ चुका है सोनी कुमारी भी आ रहा है स्वाथी पाणंडे यहां पर आ रहा है चार्छी बेड़े तीन परसंट आ रहा है बाकिं लोग भी ट्राइ कीजिए सुनी का आंसर पचास बेड़े तीन आ रहा है सुईटी समाधर का अब आ फिलकुल जहीँ है अक्षता सिंदे का सी है एकता जी का भी आ रहा है यहां पर अरुन जाट डपू का भी भी आ रहा है यहां पर विजय सचिन ओके बिल्कुल सही है दोस्तों अगर आप लोगों में से जिसका भी असर है आप बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा सिंपल सा कोशन था आपका उम्मीद करता हूँ सभी को समझ में आ गया होगा तो कमी अगर हम बत करेंगे तो कमी निकालने का शॉट का ट्रिक क्या है आपका सो एक्स नीचे के दोस्तों क्या लिख देंगे सो पिलस एक्स तो यहाँ पर आपको दियागा साइट कोशन में कमी होरी 20 की अगर हम बात करेंगे तो लिखेंगे 20, 100 प्लस 20 120 हो जाएगा तो 100 इंटो 20 बटे 120 बरावर बचेगा 50 बटे 3 तो जिनका अब यहाँ सर्फ 50 बटे 3 आ रहा बिलकुल राइट होगा और यह है दोस्तों आज का लास्ट कोशन जिसका जवाब आप सबी लोग मुझे कमेंट के मातने से बताएंगे कोशन पड़ी से ध्यान से आपको क्या दिया गया है यदि कोई खुदरा विकरेता एक शल्ट 2350 रुपे में बेशता है यदि यह कोशन है काफी अच्छा कोशन आपके सामने है तो इस कोशन का आपका करेक्ट आंसर क्या होगा चली बताएए 62 कोशन की बात करेंगे अभी तब तो फिलाल सही नहीं आ रहा है चली फिलाल इसका जवाब कल हम आपको बताएंगे यहाँ पर जब क्लास आपकी कल होगी तब तक के लिए आप लोग इसको ट्राई कीजएगा फिलाल आपको बताएंगे बी आंसर इसका नहीं होगा तो किरपया एक बार उत्तर के आप लोग जाज कीजएगा इसका सही जवाब आपको बताना है कि 6 परसन का लाब कमाने के लिए विकर हमुले क्या होगा यह आपको दोस्तो बताना है तो इसी के साथ आज़ी कलास में इतना ही रखते हैं अगर यह कलास आपको इंपोर्टन लगी हो हैल्फुल लगी हो वीडियो को लाइक कीजएगा शेर कीजएगा मिलते हैं आप लोगों से आपकी अगली कलास में तब तक के लिए दोस्तो नमस्कार